गिरी ट्यूटोरियल के अपने चैनल में आपका स्वागत है। आज जो हम आपको बताने वाले हैं that is a important question, जो बार बार रिपीट हुए एग्जाम में, वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको देने वाले, कम से कम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देने वाले। अब कम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको कम थोड़े ही क्वेश्चन देंगे, लाइक 20 या 21 क्वेश्चन आज देंगे। तो ये भी हम सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं आज से, लेकिन इस सीरीज में इतने ही क्वेश्चन होंगे ऐसे नहीं, आपके कमेंट और लाइक इसके ऊपर डिपेंड करेगा कि आपको और क्वेश्चन का स्टडी करना है। पहले जो बेसिक हम बता रहे हैं उतना अगर आपने स्टडी कर लिया अच्छे से तो आपको अच्छे मार्क्स आ सकते हैं, लेकिन यही क्वेश्चन आपको बोर्ड में आएँगे ये हम नहीं कह रहे, हम कह रहे हैं आपको एक क्वेश्चन का सीरीज देंगे। तो हमारा पहला सीरीज है जिसमें हम आपको 21 क्वेश्चन दे रहे हैं जो बोर्ड के हिसाब से आईएमपी क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा आईएमपी है, ये आ भी सकते हैं बोर्ड में, ठीक है। तो याद रखिए ये हमारा सीरीज स्टार्ट है। अगर आप कमेंट करोगे, आप लाइक करोगे और ज़्यादा आप डिमांड करोगे तो हम ऐसे सीरीज भी लेके आएँगे जिसमें आपको क्वेश्चन बताएँगे सिर्फ कि इतना क्वेश्चन करके जाओ। अब ये हमारा पहला पार्ट है जिसमें हम सिर्फ 21 क्वेश्चन आपको हर एक चैप्टर में से ऐड करके दे रहे हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला जो चैप्टर है वो है इलेक्ट्रोस्टैटिक। मैं पेपर 2 के बारे में बात कर रहा हूँ सिर्फ। तो फिजिक्स के पेपर 2 में पहला चैप्टर है हमारा इलेक्ट्रोस्टैटिक। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक में मोस्ट आईएमपी आपको क्या करना है, पहले आपको करना है एप्लीकेशन ऑफ गॉस लॉ। कौन सा करना है? एप्लीकेशन ऑफ गॉस लॉ। इसमें आपको तीन एप्लीकेशन है, एक हॉलो, अ, स्पीयर है, दूसरा है स्ट्रेट इनफाइनाइट लॉन्ग वायर या फिर स्ट्रेट चार्ज वायर है, और दूसरा है charge plane sheet, infinite charge plane sheet. इन तीनों में से एक तो डेरिवेशन आया ही है आपको, और दूसरा आपको capacitor, energy store in a capacitor करना है। क्या करना है? Energy store in a capacitor. तो इलेक्ट्रोस्टैटिक में से मैंने आपको दो क्वेश्चन बता दिए, एक और दो, ठीक है। Energy store in a capacitor, U is equal to half C V square वाला, और दूसरा एप्लीकेशन ऑफ गॉस लॉ, ये आपको बता दिए गए हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट चैप्टर पे चलते हैं। तो इतना आप मिनिमम करते जाना है। तो अगर पहले सीरीज के क्वेश्चन कंप्लीट हो गए तो हम नेक्स्ट सीरीज लेके आएँगे, ठीक है, ये याद रखो। देन उसके बाद ये दो क्वेश्चन होने के बाद तीसरा क्वेश्चन अगर आपको इसी चैप्टर से करना है वो है वैन डी ग्राफ का डायग्राम। वैन डी ग्राफ जनरेटर का क्या करना है आपको, डायग्राम सिर्फ ड्रॉ करना है, डायग्राम का प्रैक्टिस करना है। तो ये तीन क्वेश्चन इस चैप्टर से मैंने दे दिए हैं। नेक्स्ट आते हैं करंट इलेक्ट्रिसिटी। नेक्स्ट किस पे आते हैं? Current electricity. करंट इलेक्ट्रिसिटी का जो टॉपिक है वो है आपका Wheatstone bridge, P upon Q is equal to S upon R. तो व्हीटस्टोन ब्रिज वाला आप टॉपिक कर सकते हो। एंड देन फिफ्थ में आप करोगे एक्सपेरिमेंट। क्या करोगे? एक्सपेरिमेंट्स। कौन से एक्सपेरिमेंट करोगे? दैट इज मीटर ब्रिज वाले, मीटर ब्रिज के unknown resistance and Kelvin, Kelvin method, और पोटेंशियोमीटर compare to EMF source and second internal resistance, बस इतना ही। ओके, इतने टॉपिक आप कर लोगे तो एक एक्सपेरिमेंट तो आपको पूछा जाएगा। तो ये समझ में आ गया। अब आते हैं नेक्स्ट टॉपिक में, नेक्स्ट लेक्चर में हम, अ, नेक्स्ट चैप्टर के लिए हम जाएँगे। तो नेक्स्ट चैप्टर है आपका magnetic field due to electric current. Magnetic field due to electric current, इसमें जो आपको टॉपिक बता रहा हूं, write down principle construction and working of cyclotron. Principle construction and working of cyclotron, ये समझ में आ गया, ये आपको लिखना है। और दूसरा है आपको नेक्स्ट जो आपको टॉपिक करना होगा इसमें वो है लास्ट वाला, that is solenoid and toroid, solenoid और टोरॉइड। ये समझ में आ गया। तो इतने टॉपिक आपको करने हैं इस चैप्टर में से दो। अब हम मिनिमम बता रहे हैं और आप इसको फॉरवर्ड करने की कोशिश करोगे या फिर स्किप करने की कोशिश करो तो ऐसा मत करो, क्योंकि सारे क्वेश्चन फिर आपको सुनाई नहीं देंगे और बाद में आप बोलोगे कि सर आपने तो बोला ही नहीं था ये क्वेश्चन। तो वीडियो को स्किप भी मत करो, अच्छे से देखते जाओ। थोड़ा ही शॉर्ट वीडियो है, थोड़े ही क्वेश्चन दे रहे हैं इस सीरीज में, इसलिए वीडियो को फॉरवर्ड या फिर स्किप मत करो, ठीक है। तो ये दो क्वेश्चन समझ में आ गए इस चैप्टर में से। आपको सोलेनॉइड और टोरॉइड करना है, इसमें ये लास्ट वाला टॉपिक मैंने बताया है, इसको वो भी करना है, और साइक्लोट्रॉन मोशन वाला ये टॉपिक करना है। नेक्स्ट अपना मैग्नेटिक मटेरियल है। मैग्नेटिक मटेरियल में आपके लिए आप पैरामैग्नेटिक, फेरोमैग्नेटिक और डायमैग्नेटिक मटेरियल का स्टडी कर लो। नेक्स्ट इलेवन चैप्टर जो है हमारा, उसमें आप क्या करोगे, पैरामैग्नेटिक, फेरोमैग्नेटिक और डायमैग्नेटिक का स्टडी कर लोगे। फेरोमैग्नेटिक तो आपको पूछा जाता है distinguish between paramagnetic and diamagnetic, distinguish between ferromagnetic and diamagnetic, तो उसके लिए आपको ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो इसको करके रखिए इस चैप्टर में से। देन आता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, देखें देन आता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन में आप क्या करोगे, एक तो ट्रांसफॉर्मर, सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, transformer, transformer construction, working and formula आपको जनरेट करना है ट्रांसफार्मर का, वो बहुत बार पूछा जाता है। और दूसरा आपको पूछा जाता है electromotive force EMF for translational motion conductor. Motion, translational motion हो रहा है, मीन्स आपको फाइंड करना है E is equal to B L V वाला formula, E is equal to B L V वाला फॉर्मूला। ये टॉपिक आपको करके रखने हैं इसमें से, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन में से। एंड देन आते हैं हम एसी करंट पे, देन आते हैं एसी करंट पे।
AC current. AC current में से आप कौन से कौन से टॉपिक करोगे? तो एसी करंट में सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका एलसीआर सर्किट। कौन सा है? LCR circuit. तो आप एलसीआर सर्किट का स्टडी अच्छे से करोगे, उसमें इंपिडेंस निकालोगे, जेड का वैल्यू निकालोगे, वो भी आपको पूछा जाता है, तो उसका स्टडी आप अच्छे से कर लो एलसीआर सर्किट का, ओके। या फिर series resonance and parallel resonance, ये दो क्वेश्चन आप कर लो, ठीक है, सीरीज या पैरेलल रेजोनेंस। तो ये 12 क्वेश्चन आपको मैंने बता दिए हैं इसमें से। अब आते हैं हम next chapter dual nature. Okay, dual nature में एक ही आपको एक्सपेरिमेंट करना है, that is photo electric effect का पूरा एक्सपेरिमेंट करके रखना है, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। अब फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में क्वेश्चन कैसे आता है? फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कभी-कभी आपको कहा जाता है कि उसका डायग्राम ड्रॉ करो और एक्सप्लेन करो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, या फिर आपको दिया जाता है इसके पॉइंट कि variation with the intensity, variation with the potential, तो उसमें से एक टॉपिक आपको आ सकता है, तो इसको पूरा करके रखो इस चैप्टर के लिए, ठीक है। तो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट ये आप अच्छे से करके रखो इस चैप्टर के लिए। एंड सेकेंड इसमें करना है डेविसन जर्मर एक्सपेरिमेंट, 14 नंबर का डेविसन जर्मर एक्सपेरिमेंट, ठीक है, ये समझ में आ गया डेविसन जर्मर एक्सपेरिमेंट, इसको आप करके रखो, ये दो आप करके रखोगे इस चैप्टर में। नेक्स्ट चैप्टर है आपका structure of atom and nuclei. कौन सा है? Structure of atom and nuclei. Structure of atom and nuclei में आप जो करोगे that is Bohr atomic model. किसको करोगे? Bohr atomic model. इसमें तीन पोस्टुलेट आपको पूछे जाएँगे, write the three postulate of Bohr atomic model, और उसमें आपको पूछा जाता है radius of orbit, radius of orbit. इसमें और एक क्वेश्चन है आपको radius and energy of orbit. कौन सा? Radius and energy of orbit. तो 15 नंबर वाला सम न्यूमेरिकल सॉरी क्वेश्चन समझ में आ गया आपको। तो इतने क्वेश्चन आपको ये करना है। और तीसरा आपको करना है इसमें हाफ लाइफ पीरियड। कौन सा करना है? हाफ लाइफ पीरियड वाला क्वेश्चन, रेडियो एक्टिव डी के वाला हाफ लाइफ पीरियड वाला आपको क्वेश्चन करना है इसमें। देन आता है 16 chapter, that is semiconductor devices. Semiconductor devices में आपको करना है full wave half wave rectifier, full wave and half wave rectifier, ये आपको करके रखना है। फुल वेव रेक्टिफायर और हाफ वेव रेक्टिफायर पे बहुत बार क्वेश्चन आ चुका है। दूसरा आपको करना है जीनर डायोड, दूसरा कैसा है? जीनर डायोड, ठीक है, ये समझ में आ गया जीनर डायोड।
तो अब नियर अबाउट आपके ये क्वेश्चन हो चुके और आप इसमें से डायग्राम करके रखोगे। क्या करके रखोगे? 18। बहुत सारे इसमें डायग्राम है, वो डायग्राम आप करके रखोगे, ठीक है। तो आपके डायग्राम करके रखो, इसमें से डायग्राम आपको पूछ सकते हैं। एलईडी का डायग्राम है, बाकी सारे डायग्राम है। तो अभी तक के लिए 18 आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक दे दिए हैं और मैं आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक कुछ दे देता हूं जो इस चैप्टर में, सारे चैप्टर में जो बहुत बार पूछे गए हैं। अब कितने क्वेश्चन मैंने बता दिए, टोटल 18 इंपॉर्टेंट दे दिए और एक दो इंपॉर्टेंट इसमें है जो मैंने नहीं बताया कि ज़्यादा हो जाएगा इसलिए। तो magnetic field due to electric current में और आप कर सकते हो बायो सावर्ट्स लॉ का एप्लीकेशन, बायो सावर्ट्स लॉ का application that is axial magnetic field और एक्सियल मैग्नेटिक फील्ड, ये दो magnetic field due to electric current में और दो टॉपिक आप ऐड करो। तो ऐसे 21 टॉपिक मैंने आज के लिए दिए आपको, तो वो 21 टॉपिक आप अच्छे से कर लो तो आपको मैक्सिमम मार्क्स आ सकते हैं। ये हमारा सीरीज 1 है। अब आपके कमेंट के ऊपर डिपेंड करता है कि और आपको टॉपिक चाहिए कि नहीं, ठीक है। तो अभी के लिए यहाँ हम स्टॉप करते हैं हमारा लेक्चर, ठीक है। आप इतने टॉपिक करो और कमेंट करो, अगर होने के बाद हम नेक्स्ट आपको सीरीज में क्वेश्चन और देते जाएंगे। Okay, thank you.